Friends, welcome back in my YouTube channel V_Academy. Today we will learn conversation between doctor and patient. So let's get started. आज हम पढ़ेंगे कि डॉक्टर्स की ऑफिस में बैठ के हमें डॉक्टर्स से कैसे बात करनी चाहिए, डॉक्टर और पेशेंट की कैसे conversation होती है उसके बारे में आज हम पढ़ेंगे हिंदी टू english में। हाँ, हमें उर्दू वाले या हिंदी वाले जुमले english में कैसे बोलने हैं। सबसे पहले जैसे हम अपॉइंटमेंट लेके डॉक्टर के पास पहुंचेंगे तो डॉक्टर हमसे हमसे पूछ सकता है कि what seems to be the problem. अभी ये इंडिकेट करता है व्हाट्स हैपनिंग, ये भी याद रखना है। जैसे हम बोलते हैं या किसी डॉक्टर हमसे पूछता है कि क्या मसला है, तो ये सेंटेंस भी हम बोल सकते हैं डॉक्टर के what seems to be the problem. इसकी भी माना ये होगी कि व्हाट्स हैपनिंग, आपके साथ कौन सा मसला है, क्या प्रॉब्लम है, तो ये डॉक्टर बोल सकता है। तो हमारा क्या रिस्पांस जा सकता है, well I I have a bad cough and a sore throat and also I have a headache. तो ये मैंने अपने वे से लिखा है, आप कुछ भी यहाँ पे बोल सकते हैं कि पेशेंट बोलता है कि मुझे जो है एक कफ है, कफ के साथ साथ मेरा जो गले में पेन है और उसके साथ साथ मुझे हेडेक भी है, मतलब सर में दर्द भी होता है, मतलब खांसी भी है, गले में दर्द भी है और उसके साथ साथ मेरे सर में भी पेन है। तो ये यहाँ पे देखना है वेल इसने क्यों यूज़ किया है पेशेंट ने। वेल ये इसने इसलिए यूज़ किया है कि वेल हम तब यूज़ करते हैं जब हम रुक के कोई दूसरी बात करना चाहते हैं, मतलब well I have a bad cough, मतलब वेल उसने बोल के फिर बोला कि मुझे ये ये मसले हैं या ये ये सिम्टम्स हैं। तो ये conversation में याद रखना है। तो जैसे हमने डॉक्टर को बताया तो डॉक्टर अब क्या बोलता है कि how long have you had these symptoms. Doctor हम, हमसे पूछ सकता है कि ये जो तुम निशानियाँ बता रहे हो या ये जो तुम सिम्टम्स बता रहे हो ये तुम्हें कब से हैं। How long ये यहाँ पे रेफ़र करता है कि कब से, मतलब how long have you had these symptoms. ये जो तुम्हें सिम्टम्स थे, सर में दर्द था, खांसी थी या गले में पेन था, तो ये कब से हैं, क्या आप मुझे बता सकते हो? डॉक्टर हमें पूछ सकता है कि ये कब से हैं। तो मेरा रिस्पांस ये जाता है पेशेंट का कि about three days now and I am really tired too. About यहाँ पे रेफ़र करता है कि मोर और लेस, मतलब तीन दिन से ज़्यादा या तीन दिन से कम उसको रेफ़र करता है ये अबाउट, मतलब तीन दिन से ये मुझे सिम्टम्स शो हो रहे हैं अपने आप में और मैं बहुत थका हुआ भी हूँ, मतलब मुझे थकावट भी बहुत हो रही है। तो ये मैंने conversation कर ली। अभी डॉक्टर हमें बताएगा कि क्या मसला है। अभी डॉक्टर बोल रहा है it sounds like you have got a flu, take aspirin every four hours and get plenty of rest, call me if you continue still be sick. तो डॉक्टर बोल सकता है कि ये मुझे लग रहा है या जो जो तुमने सिम्टम्स बताए तो तब उसने यहाँ पे जुमला कहा कि it sounds like, मतलब मुझे लग रहा है, मैं क्या ये मेरी ये जो प्रेडिकेशन है ये है कि मुझे लग रहा है कि अभी आपको फ्लू है, ज़ुकाम हो चुका है, तो ये जो एस्पिरिन मैंने टेबलेट है एस्पिरिन आपको दी है वो हर चार घंटे के बाद आप खाएं और उसके साथ साथ आप प्लेंटी ऑफ रेस्ट करें, बहुत आराम करें। अगर आप फिर भी ठीक ना हो तो मुझे कॉल कर दीजिएगा। तो ये थी डॉक्टर का रिस्पांस। ये थे हमारी dailyconversation में डॉक्टर की ऑफिस में पेशेंट और Dr की conversation. Thank you so much.